नमस्कार, Teachers Academy से मैं हूं ambrish shukla। मित्रों, कैसे हैं आप सब? तैयारी आप सबकी कैसे चल रही है? आशा करता हूं आप सबकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। बहरहाल मैं इस दशहरे की छुट्टियों में आप सबको यूपीटेट हिंदी और संस्कृत का पूर्ण कोर्स प्रदान करने जा रहा हूं, क्योंकि लगभग संस्थानों में मैं जो मैं पढ़ा रहा था वहां के कोर्सेज समाप्त हो चुके हैं। ऑनलाइन बैचेस जहां जहां ले रहा था वहां भी लगभग लगभग कोर्स समाप्ति की ओर है। तो इस फुर्सत के पल में मैं आप सबको कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट देना चाहता हूं, जिससे आप सबकी आशीर्वाद और आप सबकी सहानुभूति, आप सबका प्रेम मुझे भी लगे। तो ये सिलसिला मैं जल्द ही शुरू करने जा रहा हूँ। अब हिंदी और संस्कृत दो विषय तो मैं दूंगा ही, बीच-बीच में जो और महत्वपूर्ण तथ्य मुझे लगेगा मैं वो देता रहूँगा। बस आप सब अपना प्रेम बनाए रखिए। आज मैं पर्यावरण विषय के अंतर्गत पारिस्थितिकी के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के विषय में चर्चा करूंगा। ये पारिस्थितिकी के महत्वपूर्ण तथ्य वो हैं जो एक प्रश्न जरूर यहाँ से बनाया जाता है। इसके जनक कौन है या इसकी शुरुआत कब से हुई, तो ये पारिस्थितिकी से जो संबंधित एक प्रश्न बनाता है आयोग, वो यहीं से बनाता है। ये लगभग दस तथ्य हैं, इसमें से एक तथ्य भी नहीं भूलना चाहिए आपको, दस के दसों तथ्य आप याद रखिए। तो ये पारिस्थितिकी का जो प्रश्न है वो निश्चित तौर पर एक प्रश्न परीक्षा में आने वाला है। शुरुआत करते हैं, पारिस्थितिकी विज्ञान का जनक कौन है? तो पारिस्थितिकी विज्ञान का जन्म, जनक जो है वो ओडम जी हैं, महत्वपूर्ण है। इकोलॉजी के जनक कौन है? अर्नेस्ट हैकल हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के जनक टांसले हैं। गहन पारिस्थितिकी डीप इकोलॉजी के जनक अर्नीज नेस हैं। पारिस्थितिकी नीके की संकल्पना किसने की थी? ग्रीनेल ने की थी। कब की थी? उन्नीस सौ सत्रह में। तो डेट उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना उनका नाम महत्वपूर्ण है। पारिस्थितिकी पदछाप मापने की इकाई क्या है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कहें इसको तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो किससे ये पारिस्थितिकी नापी जाती है? तो ये जो उसका मात्रक बनता है भूमंडलीय हेक्टेयर है, याद रखिएगा। धारणीय अस्थायी विकास की अवधारणा किसने प्रस्तुत की थी? तो ब्रंटलैंड ने की थी उन्नीस सौ सतासी में। पर्यावरण भूगोल शब्द की प्रथम चर्चा कब हुई थी? तो हैविट व हेयर ने किया था उन्नीस सौ तिरानवे में। प्राकृतिक कृषि का अन्वेषक कौन है? तो मसानोबू फुकुओका, ये हैं मसानोबू फुकुओका। हॉट स्पॉट की संकल्पना बहुत महत्वपूर्ण ये है, इसको जरूर याद रखिएगा कि हॉट स्पॉट की संकल्पना किसने किया था? Norman Meyer, most important Norman Meyer.
अगले प्रश्न में चलते हैं। जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो बाल्टर जी रोजेन ने किया था जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग। ओजोन परत की सर्वप्रथम खोज कौन की? ये प्रश्न आप जरूर याद रखिएगा, क्योंकि एक प्रश्न ओजोन से संबंधित आपकी परीक्षा में जरूर पूछा जाएगा। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, ओजोन किस गैस से होता है, ओजोन का क्षरण आदि जो भी प्रश्न बनते हैं ओजोन से वो पूछा जाएगा। यहां आपको क्या याद रखना है कि ओजोन परत की सर्वप्रथम खोज किसने की, तो चार्ल्स फाबी व हेनरी ब्यूसन ने की थी। ग्रीन हाउस गैस की संकल्पना, तो ग्रीन हाउस क्या है, जिसको कांच का घर भी कहा जाता है, तो ग्रीन हाउस गैस की संकल्पना किसने किया था, यह भी प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है, तो जोसेफ फोरियर ने किया था, जोसेफ फोरियर ने। बायोस्फीयर रिजर्व, तो यह है एडवर्ड सुएस ने। जैव विविधता की संकल्पना वाल्टर जी रोसेन ने। बायोडायवर्सिटी शब्द का प्रयोग बहुत ही महत्वपूर्ण, मोस्ट इंपॉर्टेंट कह लें तो बायोडायवर्सिटी शब्द का प्रयोग किसने किया था, रेमंड एफ डॉसमैन ने किया था। पारिस्थितिकीय पिरामिड की संकल्पना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट भैया, इसको तो याद रखिएगा। और पिरामिड तो आपको जरूर रट लेना है, दिमाग में बना लेना है पिरामिड कि जैव जो जैव विविधता का पिरामिड बनता है वह किस तरह से बनता है, कौन किस पर आत्मनिर्भर है, कौन किसको खाता है, कौन किसको पचाता है, किससे कौन पैदा होता है, आदि संकल्पनाएं जो भी हैं। तो ये पारिस्थितिकीय पिरामिड की संकल्पना जो की है वो एल्टन ने की है। वैश्विक मंदन शब्द, तो वैश्विक मंदन शब्द का जो संकल्पना जो शब्द की है जेराल्ड स्टॉन हिल ने किया है, यह भी महत्वपूर्ण है। फिर एक आखिरी प्रश्न इसमें जो बनता है, भारतीय पारिस्थितिकी के जनक, तो ये तो याद ही रखिएगा क्योंकि ये नहीं जानते हैं तो आप पारिस्थितिकी के विषय में कुछ भी नहीं जानते हैं। प्रोफेसर आर मिश्र, तो भारतीय पारिस्थितिकी के जनक ये कौन है, प्रोफेसर आर मिश्र जी हैं। और वैसे जो हम लोगों ने पारिस्थितिकी की जो जनक देखे थे वो कौन है, ओड़म है। तो ओड़म जो है वो विज्ञान के जनक हैं, पारिस्थितिकी विज्ञान के जनक हैं। और भारत में पारिस्थितिकी के जनक कौन है, प्रोफेसर आर मिश्र जी हैं। तो इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो पाते रहने के लिए आप Teachers Academy चैनल को फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। अगर ये सूचना आपको बहुत महत्वपूर्ण लगी है तो लाइक कर सकते हैं, केवल एक लाइक करना है, इस पर आपको कुछ पैसा भी नहीं लगने वाला है। साथ ही साथ अपने जितने भी ग्रुप्स हैं उसमें शेयर कर सकते हैं। इससे एक कृतज्ञता व्यक्त होगी कि मैं आपको फ्री में अगर पढ़ा रहा हूं तो आप कम से कम मेरे वीडियोस को शेयर कर रहे हैं। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद इस पूरे वीडियो को देखने के लिए। नमस्कार, जय हिंद।